नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित गुप्ता स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel पर। आज की वीडियो में हम करने वाले हैं NIOS class 12 के vocational subject computer and office application का चैप्टर नंबर 2। इससे पहले हमने चैप्टर 1 कंप्लीट कर रखा है, जिसमें हमने पार्ट 1 पार्ट 2 दोनों बना रखे हैं। अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है और साथ ही साथ पूरी प्लेलिस्ट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अभी ये हमारा पार्ट 1 है चैप्टर 2 का, पार्ट 2 भी आपको जल्द ही मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करें। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर पढ़ाया हुआ अच्छे से समझ में आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा पोर्शन जो है समझ में आया, कौन सा नहीं आया, सारी चीज़ें कमेंट में पूछ लीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना टाइम वेस्ट करें। और एक चीज़ और बता दूं मैं नोट्स के बारे में, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में नोट्स आपको प्रोवाइड करे थे, अभी आपको स्क्रीन के पीछे दिख रहे होंगे जो ये लिखे हुए हैं, आप एक बार पढ़ेंगे तो आपको दिखेगा कि ये हिंदी और इंग्लिश मिक्स करके जो नॉर्मल लैंग्वेज होती है, इंग्लिश जो हम लोग नॉर्मल यूज़ करते हैं, उस टाइप से ये नोट्स बनाए गए हैं। तो ये नोट्स जो आपको इंग्लिश जो पूरी प्रॉपर इंग्लिश होती है जिसमें आप आंसर लिखोगे उस टाइप में भी आपको अवेलेबल में हो जाएंगे और इसमें भी अवेलेबल हो जाएंगे। अगर आप इसको भी परचेज करना चाहते हो तो ये भी आपको मिल जाएंगे और अगर आप इंग्लिश मीडियम वाले परचेज करते हो तो उसके साथ आपको ये फ्री मिलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। और परचेज करने के लिए मेरा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और साथ ही साथ नीचे भी आपको दिख रहा होगा। तो स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन पार्ट से। उससे पहले चैप्टर का नाम देख लेते हैं। चैप्टर का नाम क्या है? Basics of data communication. तो देखो इसमें हम किसके बारे में बात करने वाले हैं? Data Communication, ठीक है। Data Communication के बारे में पढ़ेंगे और computer networking के बारे में पढ़ेंगे। तो ये दो टॉपिक्स जो ये चैप्टर पूरा इसी पे डिपेंड है और थोड़ा सा लेंथी चैप्टर है। मतलब मैंने बताया था आपको टोटल 6 चैप्टर है, लेकिन 6 जो है वो 12 के बराबर है, इतने ज़्यादा लेंथी लेंथी चैप्टर सही है, तो दो वीडियो में ही हो पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पॉइंट से इंट्रोडक्शन का। तो क्या बोल रहा है फर्स्ट पॉइंट में? कंप्यूटर इंफॉर्मेशन जनरेट करते हैं जो सही व्यक्ति तक सही समय पर पहुंचनी चाहिए ताकि ये यूजफुल हो सके। अब देखो यहाँ पे ये क्या कहना चाह रहा है इस पॉइंट में, ये समझा देता हूँ मैं आपको। अब आप मान लीजिए आपके टीएमए सबमिशन की लास्ट डेट थी 31 जुलाई, ठीक है, लेकिन आपको पता नहीं था कि टीएमए सबमिशन की लास्ट डेट क्या है, एग्जाम फीस की लास्ट डेट क्या है। एग्जाम फीस की या टीएमए की लास्ट डेट निकलने के बाद आपको पता चले कि आपको एग्जाम फीस सबमिट करनी थी या टीएमए सबमिट करना था, तो आपके लिए वो इन्फॉर्मेशन कोई वैल्यूएबल नहीं रहेगी। क्यों नहीं रहेगी? क्योंकि अब तो आप अपलोड ना एग्जाम फीस भर सकते हो क्योंकि लास्ट डेट निकल चुकी है, और ना ही टीएमए सबमिट कर सकते हो क्योंकि दोनों की लास्ट डेट निकल चुकी है, है ना। तो यही चीज ये पॉइंट बोल रहा है कि सही टाइम पे सही पर्सन तक इंफॉर्मेशन पहुंचाता है ताकि उसके लिए ये यूजफुल रह सके। इसके बाद सेकंड पॉइंट में क्या कह रहा है, Data Communication एक ऐसा प्रोसेस है एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें जानकारी को एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता है। मीन्स एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे कोई इंफॉर्मेशन भेजी जाती है। जैसे अभी जो है मान लीजिए यहाँ पे आप इसके पास कुछ इन्फॉर्मेशन थी, ठीक है, इसने दूसरी जगह पे भेज दिया, ठीक है, तो यही Data Communication कहलाता है। इसके पास मान लीजिए 5 रुपए थे, इसने इसके पास 5 रुपए भेज दिए, तो ये क्या हो गया, Data Communication हो गया एक तरीके से, ठीक है। वो प्रोसेस जिसमें जानकारी को एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता है, ठीक है। मान लो इसको कुछ पता था और मेरे को कुछ पता था, मैंने वो इन्फॉर्मेशन आपको दे दी। जानकारी यहाँ पे इंफॉर्मेशन को बोला जा रहा है। कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की प्रगति ने विकसित हो रही कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के साथ मिलकर इस क्षेत्र में प्रगति को प्रेरित किया है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट क्या बोल रहा है, इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन में सीधे या कंप्यूटर के माध्यम से इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट कराने के लिए टेलीकम्युनिकेशन शामिल है। अब देखो ट्रांसमिट का मतलब क्या होता है, एक तरीके से यहाँ पे भी क्या होता है, ट्रांसफर ही बोला जाता है। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, इलेक्ट्रिक कम्युनिकेशन में सीधे या यानी कि डायरेक्टली बोलो या कंप्यूटर के थ्रू बोलो, इंफॉर्मेशन को क्या किया जाता है, ट्रांसफर किया जाता है। किसके थ्रू, टेलीकम्युनिकेशन के थ्रू, ठीक है। टेलीकम्युनिकेशन के थ्रू हम क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को ट्रांसफर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप सीधा पढ़ते हैं आगे Data Communication पे। Data Communication क्या होता है यहाँ पे बता रखा है। Data Communication में डाटा या इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर डिवाइसेस के बीच ट्रांसफर करना शामिल है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको Data Communication की डेफिनेशन देखने को मिल जाती है, जो Data Communication के पैराग्राफ में लिखा हुआ है। Data Communication का मतलब होता है कि डाटा को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करना, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, Data Communication कहलाता है सिंपल लैंग्वेज में, ठीक है। कोई भी डाटा हो, कोई भी इंफॉर्मेशन हो, हम एक जगह से दूसरी जगह भेजते हैं तो उसको हम क्या कहेंगे, Data Communication कहते हैं। जैसे एक इंफॉर्मेशन पड़ोस वाली आंटी को पता थी, उनने दूसरी आंटी को बता दी, तो ये क्या हो गया, डाटा ट्रांसफर हो गया, है ना। तो डाटा ट्रांसफर हो तो क्या हो गया, Data Communication हो गया। और कम्युनिकेशन का मतलब ही होता है बातचीत करना, ठीक है। इसके बाद क्या बोला हुआ है, नेटवर्क कम्युनिकेशन सिस्टम होते हैं जो डिवाइसेस के बीच में इंफॉर्मेशन को ट्रांसमिट करने के लिए डिजाइन किए गए होते हैं, ठीक है। क्या कह रहे हैं, नेटवर्क कम्युनिकेशन सिस्टम में डिवाइसेस के बीच में इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट का मतलब यही है, ट्रांसफर होती रहती है, ठीक है। दो तरह के नेटवर्क होते हैं, लोकल एरिया नेटवर्क और ग्लोबल या लॉन्ग होल नेटवर्क, ठीक है। लोकल एरिया मतलब जो छोटा मोटा एरिया कवर करता है और लॉन्ग जो बड़ा एरिया कवर करता है, ठीक है। तो यहाँ पे दे रखा है टेलीफोन नेटवर्क लंबी दूरी तक Data Communication के उदाहरण है, ठीक है, यार Data Communication का उदाहरण है। इसके बाद फिफ्थ पॉइंट में क्या बोला है, Data Communication वायर्ड और वायरलेस कनेक्टिविटी के माध्यम से कंप्यूटर के बीच हो सकती है, ठीक है। कैसे करता है ये कनेक्टिविटी, या तो वायर्ड होगा यानी वायर के थ्रू होगा या फिर वायरलेस होगा, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है Data Communication सिस्टम की इफेक्टिवनेस तीन कैरेक्टरिस्टिक पर डिपेंड करती है, डिलीवरी, एक्यूरेसी और टाइमलीनेस, ठीक है। क्या Data Communication की इफेक्टिवनेस मतलब उसका वो कितना उपयोगी है, वो किस चीज़ पे डिपेंड करता है, इन तीन चीज़ों पे डिपेंड करता है। पहली है डिलीवरी, दूसरा है एक्यूरेसी और तीसरा है टाइमलीनेस। तो डिलीवरी क्या है, डिलीवरी इंश्योर करता है कि डाटा सही डेस्टिनेशन पर पहुंचे, ठीक है। मीन्स आपने कोई सामान ऑर्डर करा है तो वो सही जगह पर, मतलब कि आपके एड्रेस पे पहुंचे, ये क्या इंश्योर करता है, डिलीवरी इंश्योर करता है। एक्यूरेसी, एक्यूरेसी में मतलब जो मांगा गया, मीन्स एक्यूरेसी जो डाटा है वो ना बिल्कुल एक्यूरेट है, कोई उसमें एरर वेरर नहीं है, ठीक है, बिना किसी चेंजेस के ट्रांसमिट होता है, मतलब ट्रांसफर हो रहा है। इसके बाद टाइमलीनेस क्या है, रियल टाइम ट्रांसमिशन के लिए इंपॉर्टेंट है, मतलब कि सही टाइम पे पहुंच सके, एक तरीके से हम यूँ कह सकते हैं। जैसे आप मान लो आप वीडियो देख रहे हो तो मेरी ऑडियो पहले आ जा रही है, वीडियो बाद में चल रही है, या पहले ऑडियो आ जा रही है, लिपसिंग आगे पीछे हो रही है, तो ये क्या होगा, टाइमलीनेस नहीं है, ठीक है। अब आ जाता है Data Communication के कंपोनेंट, क्या क्या कंपोनेंट इसमें होते हैं। तो इसके 5 कंपोनेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। पहला है ट्रांसमीटर, दूसरा है रिसीवर, तीसरा है मीडियम, चौथा है मैसेज और पांचवा क्या है, प्रोटोकॉल, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये डायग्राम दिख रहा होगा, मैं थोड़ा सा जूम भी कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख सके। और अगर आपको ये बुक का पीडीएफ अगर चाहिए तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से आप गूगल ड्राइव में जाके बुक के सारे चैप्टर जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे, यहाँ पे एक कंप्यूटर ट्रांसमीटर है और एक कंप्यूटर रिसीवर है, ठीक है। तो यहाँ पे एक मीडियम बना दिया गया कि एक मीडियम के थ्रू क्या हो रहा है, मैसेज जो है ट्रांसफर हो रहा है, ठीक है। अब ये ट्रांसफर हो रहा है तो उसके बीच में कुछ सेट ऑफ रूल्स है जिसे हम क्या कहते हैं, प्रोटोकॉल्स कहते हैं, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे इनको डिटेल में समझ लेते हैं। ट्रांसमीटर क्या होता है, जो मैसेज भेजता है, ठीक है। और रिसीवर क्या होता है, जो मैसेज को रिसीव करता है या उसके पास जिसके पास मैसेज आता है। मीडियम क्या है, जिसके थ्रू, ठीक है, जिसके थ्रू मैसेज जा रहा है। मान लीजिए आपको मैं इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ, ठीक है, मैं अपने इंफॉर्मेशन आपको पहुंचा रहा हूँ, तो किसके थ्रू पहुंचा रहा हूँ, इंटरनेट के थ्रू पहुंचा रहा हूँ, या यूं बोल सकते हैं हम यूट्यूब के थ्रू पहुंचा रहा हूँ मैं आपके थ्रू, आपके पास। तो मीडियम क्या है, यूट्यूब है, ठीक है। और मैसेज क्या है, जो भी मैं बोल रहा हूँ वो इन्फॉर्मेशन या कम्युनिकेट की जाने वाला है, इसमें सारी चीज़ें आ जाती है, चाहे टेक्स्ट हो, नंबर हो, पिक्चर हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप शेयर it वगैरह से भी पिक्चर मूवीज वगैरह शेयर करते हो, ठीक है, या व्हाट्सअप ले लो, कोई भी चीज़ ऐसी ले लो। इसके बाद प्रोटोकॉल्स, प्रोटोकॉल्स क्या होता है, प्रोटोकॉल्स ज़्यादा कुछ नहीं, एक तरीके से हम बोल सकते हैं सेट ऑफ रूल्स, मीन्स उसको फॉलो किया जाता है डाटा को ट्रांसफर करने के लिए या मैसेज को ट्रांसफर करने के लिए, ठीक है, या उसको कंट्रोल करने के लिए।
प्रोटोकॉल के बिना डिवाइस कनेक्ट तो हो सकते हैं लेकिन इफेक्टिवली कम्युनिकेट नहीं कर सकते, ठीक है। अब आ जाता है नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है कम्युनिकेशन मीडिया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले दे रखा है वायर पेयर। तो वायर पेयर में क्या बोल रखा है, लोकल टेलीफोन कम्युनिकेशन और short distance digital data communication में आमतौर पर इस्तेमाल होता है, ठीक है। नॉर्मल अगर हम छोटा मोटा डिस्टेंस पे अगर हम कहें तो वहाँ पे ये वायर पेयर यूज होता है कम्युनिकेशन के लिए, टेलीकम्युनिकेशन में। ये कॉपर से बना होता है और डाटा ट्रांसमिशन स्पीड 100 मीटर्स की दूरी पर 9600 बिट्स पर सेकेंड होती है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इतना ये याद रखिएगा कि इसकी स्पीड कितनी है, ठीक है। 100 मीटर की दूरी पे कितना चलता है ये, 9600 बिट्स पर सेकेंड, ठीक है। और किसका बना होता है, कॉपर का होता है, ठीक, और शॉर्ट डिस्टेंस कवर करता है। इसके बाद आ जाता है ट्विस्टेड पेयर। यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है वो है ट्विस्टेड पेयर हो गया, कोएक्सियल केबल हो गया, और भी जो नीचे आएंगे वो मैं पॉइंट बताते हुए चलूंगा क्योंकि सारा का सारा जो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ अभी तक जितना मैंने आपको समझाया वो सारा का सारा इंपॉर्टेंट था, तो ध्यान से सुनिएगा। अगर समझ में नहीं आया हो तो कमेंट कर दीजिएगा, जब मैं इसका पार्ट 2 लेकर आऊँगा उसमें आपके क्लियर करने के डाउट क्लियर करने की कोशिश करूँगा। टेलीकम्युनिकेशन के लिए वाइडली यूज होता है। इसमें कॉपर वायर को पेयर्स में ट्विस्ट किया जाता है, ठीक है। क्या कह रहा है यहाँ पे, ज्यादातर यूज होता है और क्या होता है, पेयर में यूज, सॉरी पेयर में रहता है और ट्विस्ट कर दिया जाता है। इसकी इमेज जो है मैं आपको स्क्रीन पे लगा दूंगा और आपको दिख भी जाएगी। इसमें दो फॉर्म्स होते हैं, एक होता है अनशील्डेड ट्विस्टेड पेयर और दूसरा क्या होता है शील्डेड ट्विस्टेड पेयर STP, ठीक है। वॉइस और डाटा ट्रांसमिशन के लिए इस्तेमाल होता है और ट्रांसमिशन स्पीड 2 मिलियन से लेकर 10 बिलियन पर सेकंड तक हो सकती है। अब देखो यहाँ पे क्या बता रहा है, किस लिए किसको ट्रांसफर करता है, एक तो वॉइस को ट्रांसफर करता है और दूसरा क्या कहता है, डाटा को ट्रांसमिशन करता है। इन दोनों का ट्रांसमिशन मीन्स वही ट्रांसफर करता है। और स्पीड तो देखेंगे, स्पीड की बात करें तो 2 मिलियन से लेकर 100 बिलियन बिट्स पर सेकंड की इसकी स्पीड है। ट्विस्टिंग क्रॉस टॉक और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को काम करने में मदद करता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्रॉस टॉक क्या होता है, क्रॉस टॉक मीन्स अब मान लीजिए दो सिग्नल को एक में कंबाइन हो जाता है, मीन्स अगर फॉर एग्जांपल कभी कभी क्या होता है हम लोग बात कर रहे होते हैं तो क्या होता है कि कॉल कहीं और मिला रहे होते हैं कहीं और चली जाती है, तो वही इसका एग्जाम्पल हम ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आ जाती है कोएक्सियल केबल और ऑप्टिकल फाइबर। ये तीनों जो है, इससे पहले वाली कोएक्सियल केबल और ऑप्टिकल फाइबर, ये तीनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट नोट वगैरह इसमें आ सकता है या एक दो मार्क्स के क्वेश्चन इसमें पूछ सकते हैं। तो पहला कोएक्सियल केबल के बारे में पढ़ लेते हैं। केबल टेलीविजन सिस्टम और लोकल एरिया नेटवर्क में यूज होता है। इसमें कॉपर या एल्यूमिनियम वायर और इंसुलेटिंग और कंडक्टिव लेयर होते हैं जो इंटरफेरेंस को कम करने में मदद करते हैं।
ट्रांसमिशन स्पीड 200 मिलियन से लेकर 500 मिलियन बिट्स पर सेकेंड तक होती है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है ऑप्टिकल फाइबर। डाटा को लाइट पल्सेस के थ्रू कैरी करने वाला ग्लास फाइबर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से इफेक्टेड नहीं होता है। Transmission speed trillions of bits per second तक हो सकती है, जो कोएक्सियल केबल से कई गुना और ट्विस्टेड पेयर वायर से हजारों गुना ज़्यादा होती है। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये वाला एक बार मैं समझा देता हूँ, मे बी शायद आपको ना समझ में आया हो। तो देखो क्या कह रहा है, डाटा को लाइट पल्सेस के थ्रू कैरी करने वाला ग्लास फाइबर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से इफेक्ट नहीं होता, ठीक है। क्या कह रहा है, सिंपल लैंग्वेज में बोला जाए तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन से इसको कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। और यहाँ पे इसकी स्पीड बता दी है, वो तो आपको समझ में आ ही गया होगा। ये कलर्ड लाइट का इस्तेमाल करके मल्टीपल सिग्नल को कैरी कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे अब खत्म हो जाता है, ये वायर वाला खत्म हो गया। अब यहाँ से आपका वायरलेस स्टार्ट हो जाता है। वायरलेस में क्या बोल रहा है, वायरलेस टेक्नोलॉजी में पहला है टर्शियल माइक्रोवेव और दूसरा है कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स। तो देखो टर्शियल माइक्रोवेव के एग्जांपल जो है मैं सिंपल सिंपल लैंग्वेज में बता देता हूँ। टर्शियल का आप एग्जांपल ले सकते हो, जो आपके घर के पास टावर वगैरह, बिल्डिंग्स के ऊपर टावर वगैरह देखने को मिल जाते हैं, वो आपके इसके परफेक्ट एग्जाम्पल है, ठीक है। अर्थ बेस्ड ट्रांसमीटर और रिसीवर लो गीगाहर्ट्ज रेंज का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन लाइन ऑफ साइट तक ही सीमित होता है। रिले स्टेशन लगभग 48 किलोमीटर दूरी पर अलग अलग स्थान पर होते हैं, ठीक है। मतलब एक यहाँ पे है तो दूसरा यहाँ पे लगा होगा, मतलब 48 के किलोमीटर का डिस्टेंस इनके बीच में होता ही होता है, ठीक है। फिर बता दिए कहाँ कहाँ आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स, स्पेस में स्थित होते हैं, ठीक है। वही जो आप सैटेलाइट जिनके थ्रू मूवीज वगैरह टीवी पे देख पाते हैं उसकी बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है। रेडियो सिग्नल्स वगैरह ये सब का इसी के अंदर आ जाते हैं। वॉइस डाटा और टीवी सिग्नल ट्रांसमिशन के लिए माइक्रोवेव रेडियो सिग्नल का इस्तेमाल, ठीक है। अब आ जाता है टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन सर्विसेज। तो यहाँ पे ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है, थोड़ा सा क्या बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, दो स्टार बना देता हूँ और आगे बढ़ते हैं। बैंडविड्थ एक टर्म होता है जो कम्युनिकेशन सर्विस की डाटा हैंडलिंग कैपेसिटी को डिस्क्राइब करने के लिए इस्तेमाल होता है। आप देखो बैंडविड्थ मैं सिंपल लैंग्वेज में बता देता हूँ और इसी को यहाँ पे बताया गया है पूरा का पूरा। तो देखो बैंडविड्थ में क्या होता है, एक तरीके से एक सेकेंड में कितना डाटा ट्रांसफर हो रहा है वो क्या कहलाता है, बैंडविड्थ कहलाता है, ठीक है। ये पर सेकंड के अकॉर्डिंग चलता है, इसको हम क्या बोलते हैं, बैंडविड्थ बोलते हैं, बिट्स पर सेकंड, ठीक है, BPS।
यहाँ पे यही इन 3-4 पॉइंट में बता रखा है। Wider bandwidth faster information flow allow करता है, कह रहा है जितना बड़ा बैंडविड्थ होगा उतनी जल्दी जल्दी डाटा ट्रांसफर होगा, ठीक है। Wider bandwidth faster information flow करते हैं। इसके बाद क्या बोल रखा है, AT&T और वेस्टर्न यूनियन जैसे कॉमन कैरियर वॉइस और Data Communication के लिए 3 जनरल क्लासेस की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, narrow band, voice band, broadband, ठीक है। तो अब यहाँ पे तीनों पढ़ लेते हैं। नैरो बैंड कम डाटा वॉल्यूम को हैंडल करते हैं, ठीक है, जैसे जैसे नाम है वैसे वैसे कम डाटा को हैंडल करते हैं। ये मीडियम डाटा ट्रांसफर को हैंडल करते हैं, और जब ये लार्ज अमाउंट ऑफ डाटा होता है तो उसको ब्रॉडबैंड हैंडल करता है। बाकी इसको एक बार डिटेल में आप पढ़ लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेना है इसका तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। जो भी पढ़ा रहा हूँ अगर आप परचेज नहीं कर सकते तो नोट्स का स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या कॉपी वगैरह में लिख लीजिएगा। उससे क्या होगा कि आपको याद हो जाएंगे। अगर आप लिखते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा कि आपको याद हो जाएंगे, आलस मत दिखाइएगा, आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। इसके बाद आ जाता है मोडेम। यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म जो है ट्रू फॉल्स में या एमसीक्यू में पूछ सकता है या फिर फिल इन the blanks में आ सकता है। मोडेम की फुल फॉर्म क्या होती है या मोडेम स्टैंड फॉर ऐसे करके आ सकता है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर, ठीक है। तो ये आपकी फुल फॉर्म यहाँ पे लिखी हुई है, ये याद कर लीजिएगा, मैंने अंडरलाइन कर दी है। अब इसका यूज किस लिए होता है वो पढ़ लेते हैं। इसका काम क्या होता है, डिजिटल इंफॉर्मेशन को एनालॉग सिग्नल में चेंज करके ट्रांसमिशन के लिए और वाइस वर्सा डिकोडिंग के लिए यूज होता है। देखो कह रहे डिजिटल इंफॉर्मेशन को क्या करता है, एनालॉग सिग्नल में बदल देता है और एनालॉग को डिजिटल में बदल देता है, ठीक है, और डिकोडिंग के लिए यूज होता है। यहाँ पे ये पूरी चीज मैंने अब बता दी आपको जो भी इसका काम होता है। फिर आ जाता है लक्ष्य, डिजिटल डाटा को एनालॉग सिग्नल कैरियर्स पर आसानी से ट्रांसमिट और रिप्रोड्यूस करने में की अनुमति देना, ठीक है। इसका काम क्या है, लक्ष्य एक तरीके से वही हो गया, ऑब्जेक्टिव इसका, ठीक। इसका ट्रांसमिशन मीडियम क्या है, modem various analogue signal carrier के साथ काम कर सकते हैं, जैसे कि copper twisted pair, telephone lines, light emitting diodes और रेडियो सिग्नल, ठीक है। वेरियस क्या कह रहा है यहाँ पे, modem various analogue signal carrier के साथ, ठीक है, बहुत सारे एनालॉग सिग्नल्स के साथ ये काम कर सकता है। ऑब्सोलेसेंस, हाल ही में ईमेल के लिए इस्तेमाल होने वाले 2400 BPS modem obsolete हो गया। ऑब्सोलेट के लिए मतलब क्या होता है, एक तरीके से या तो यूज कम हो जाना या एकदम खत्म हो जाना, ठीक है। तो यही कहना चाह रहा है कि इसका यूज जो है कम हो गया है 2400 BPS modem का, ठीक है।
इसके बाद इवोल्यूशन क्या आ रहा है कि मोडेम 14.4 kbps और 28.8 kbps से इवॉल्व होकर 56 kbps और उससे भी ज़्यादा बैंडविड्थ वाले डिवाइसेस बन गए हैं। अब क्या कह रहा है, पहले देखो इतनी स्पीड चलती थी इसकी, इतनी स्पीड नहीं बोलेंगे इसको, बैंडविड्थ बोलते हैं। तो इसकी बैंडविड्थ जो थी बस इतनी थी 14.4 kbps से 28.8 kbps। उसके बाद क्या हुआ, इसमें इवोल्यूशन हुआ, मीन्स थोड़ा सा चेंजेस वगैरह आए और इसकी स्पीड जो है, सॉरी बैंडविड्थ जो है 56 kbps तक हो गई और उससे भी कहीं ज़्यादा हो गई, ठीक है। इसके बाद आ जाता है एडवांसमेंट। एडवांसमेंट में क्या बोला है, integrated service digital network ISDN adapter और digital subscriber line DSL system ने ट्विस्टेड पेयर टेलीफोन लाइंस पर बैंडविड्थ कैपेसिटी को काफी बढ़ाया है, ठीक है। सिंपल यहाँ पे ये बोला जाए ISDN और DSL ने ट्विस्टेड पेयर टेलीफोन लाइंस के बैंडविड्थ की कैपेसिटी को क्या कर दिया है, इंक्रीज कर दिया है, बढ़ा दिया है। इसके बाद करंट स्टेटस की बात करें तो DSL system के साथ ट्विस्टेड पेयर लाइंस पर बैंडविड्थ अब कुछ कम्युनिटीज में मेगाबिट रेंज तक पहुंच सकता है, ठीक है। इसकी स्पीड और मेगाबिट्स MB मतलब MB तक पहुंच सकती है। इसके बाद यहाँ पे आ जाता है टाइप्स ऑफ मोडेम्स। कितने टाइप्स के मोडेम्स होते हैं यहाँ पे वो बताया गया। सबसे पहले है landline modems. Landline modems public twisted telephone network से कनेक्ट होते हैं, ठीक है। PSTN से ये कनेक्ट होता है। उनका इस्तेमाल PSTN से कनेक्ट करने के लिए एक रेगुलर फोन जैक जो RJ11 के नाम से जाना जाता है से होता है। अब देखो यहाँ पे क्या कैसा होता है RJ11। देखो ये आपने देखा होगा, अगर आपके घर पे वाईफाई वगैरह लगा होगा तो वहाँ पे आपने ये देखा होगा, ठीक है। इसी को बोलते हैं RJ11। Modem को फोन जैक से कनेक्ट करने के लिए एक टेलीफोन केबल जो RJ11 plug के साथ होता है उसे यूज होती है, ठीक है, उसे यूज किया जाता है। Types of landline modems. Internal modems अब कितने टाइप के होते हैं, internal modem, external modem, voice data fax modems, PC card modems. ये चार मोडेम्स जो है आपको दे रखे हैं, इसके अंदर जो आ जाते हैं। तो इंटरनल मोडेम जो होते हैं वो क्या होते हैं, पहले से ही PC के अंदर होते हैं, कंप्यूटर के अंदर होते हैं। इसका एक फायदा ये है कि ये बहुत ही चीप होता है एक्सटर्नल से, ठीक है। और डिसएडवांटेज इसका हम बोल सकते हैं, इसको मॉडिफाई सही करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स वगैरह आती है, ठीक है। इनका ड्रॉबैक ये है कि कंप्यूटर के अंदर स्थित होते हैं जो रिप्लेसमेंट को कॉम्प्लेक्स बना देते हैं, मतलब एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा वास्ट बना देता है, बड़ा कर देता है और मुश्किल कर देता है, यूँ बोल सकते हैं।
ठीक है, इसके बाद आ जाता है एक्सटर्नल। देखो यहाँ पे आपको इंटरनल मोडेम और एक्सटर्नल मोडेम दोनों की पिक्चर आपको देखने को मिल रही होगी। आगे बढ़ते हैं, एक्सटर्नल मोडेम पे चलते हैं। तो ये क्या होता है, बाहर की तरफ होता है। कंप्यूटर के मोडेम पोर्ट से केबल के माध्यम से अटैच होते हैं, कम महंगा और पोर्टेबल होते हैं, आसानी से दूसरे कंप्यूटर पर शिफ्ट किया जा सकता है। इंस्टॉलेशन के लिए कंप्यूटर को खोलने की ज़रूरत नहीं होती। अपनी पावर सप्लाई होती है जो कंप्यूटर के सीरियल पोर्ट से कनेक्ट होती है। ठीक है, तो इतना पॉइंट्स इसके लिए काफ़ी है, बाकी आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद आ जाता है वॉइस डाटा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा एक बार। ठीक है, इसके बाद चलते हैं voice data fax modems. Telephone line से कनेक्ट होते हैं, कंप्यूटर से इन्फो भेजते हैं, लेते हैं। ठीक है, देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, इन्फो मतलब इंफॉर्मेशन को क्या कह रहा है, कंप्यूटर से क्या बोल, इंफॉर्मेशन को भेजेगा भी और लेगा भी। फैक्स मशीन को इंफॉर्मेशन भेजने की सुविधा प्रदान करते हैं। अधिकांश कंप्यूटर मोडेम्स में फैक्सिंग की कैपेबिलिटी होती है। ठीक है, इसके बाद आ जाता है पीसी कार्ड। पोर्टेबल कंप्यूटर के लिए डिजाइन किए गए होते हैं। ठीक है, पोर्टेबल कंप्यूटर के लिए डिजाइन होते हैं ये। क्रेडिट कार्ड के साइज का होता है, पीसी कार्ड स्लॉट में फिट होते हैं। एक्सटर्नल और इंटरनल का मिश्रण होते हैं। ठीक है, मतलब दोनों को मिक्स करके बनता है। यहाँ पे आपको इसकी इमेज दिखा देता हूँ मैं। अब इसके भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा डिटेल में अगर पढ़ने लगे तो बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा और वीडियो भी बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी। वैसे ही अभी 22 मिनट्स की ऑलरेडी हो चुकी है। इसके बाद आ जाता है वायरलेस मोडेम्स। वायरलेस मोडेम में क्या बोल रखा है, वायरलेस मोडेम मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप जैसे मोबाइल डिवाइसेस में पाए जाते हैं। इससे गति में होते हुए नेटवर्क से कनेक्ट होने की अनुमति देते हैं। लैंडलाइन मोडेम्स के विपरीत इन्हें RJ11 की ज़रूरत नहीं होती। ठीक है, तो इसमें RJ11 की कोई ज़रूरत नहीं होती, मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप्स में आराम से कनेक्ट हो जाते हैं, पाए जाते हैं सॉरी। इसके बाद लैन मोडेम्स आ जाता है। लैन मोडेम्स लोकल एरिया में रिसोर्स तक शेयर्ड रिमोट एक्सेस को फैसिलिटेट करते हैं। मीन्स क्या कह रहा है कि अब लैन में जितने भी कंप्यूटर वगैरह होते हैं या डिवाइसेस कनेक्टेड होंगी उनमें रिसोर्स ट्रांसफ़र आराम से कर देता है। मतलब कोई भी इंफॉर्मेशन वगैरह है उनको आराम से ट्रांसफ़र कर सकता है। या यूँ बोल ले कि मान लीजिए 4 कंप्यूटर है आपके, 4 कंप्यूटर में और एक प्रिंटर है आपका, तो चारों में से किसी भी प्रिंटर से आप लाइन के थ्रू किसी भी पीसी से आप जो है प्रिंट करवा सकते हैं प्रिंटर से। ठीक है, यहाँ पे इसके एग्जाम्पल दे दिए गए हैं। इसके बाद आ जाता है वर्किंग ऑफ मोडेम। मोडेम जो है काम कैसे करता है, और ये लास्ट टॉपिक है। और उसके बाद जो है नेक्स्ट वीडियो में हम पार्ट 2 लेकर आएंगे और उसके आगे का कवर करेंगे। तो इसमें क्या बोला है, मोडेम फोन लाइंस पर मौजूद एनालॉग डाटा को कंप्यूटर के लिए समझने लायक डिजिटल डाटा में कन्वर्ट करता है और वाइस वर्सा, वही ठीक है, कंप्यूटर के समझने लायक में कन्वर्ट कर देता है डिजिटल में। ठीक है, इस प्रोसेस में डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में मॉड्यूलेट, चेंज और डीमॉड्यूलेट, डिकोड किया जाता है, जो फोन लाइंस के माध्यम से ट्रैवल कर सकते हैं। ठीक है, तो सिंपल क्या बोला है यहाँ पे, डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में चेंज कर देता है और रिकॉर्ड किया जाता है। इसके बाद मोडेम्स कंप्यूटर डाटा को टेलीफोन कंपैटिबल भाषा में ट्रांसलेट करते हैं और रिवर्स प्रोसेस को इस्तेमाल करके रिस्पॉन्डिंग डाटा को फिर से कंप्यूटर भाषा में कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, तो I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा इतना चैप्टर और कोई भी डाउट नहीं रहा होगा। लेकिन अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारा व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। टीमें वगैरह अगर आपको बनाने हैं तो वो भी आप हमसे परचेज कर सकते हो। प्रैक्टिकल फाइल वगैरह सारी चीज़ें हमारे पास अवेलेबल है, सारी चीज़ें आप परचेज कर सकते हो। नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching us, have a nice day, stay tuned with EDUCENTER Delhi.